आप देखिए यह विडियो, माया ट्यूटर पर मुफ्त कूपन कोड साइट पर बैनर में दिया गया है, अभी पंजी करन करें, फ्री में ओनलाइन क्लास लें हमारे देश में कई प्रतिभाशाली शिक्षन शिक्षक हैं, प्रहिनिया और बेरोजगार बहुत कम दरों पर कक्षाएं लगाकर जीवन यापन करते हैं, लेकिन जब कॉविड आया तो वे क्लास नहीं ले सके, इतने सारे महान शिक्षन एप के आगमन के साथ कई ने अपने छात्रों को खोदिया है, वेब साइट को बड़ी रकम में नहीं बनाया जा सका, लेकिन इस प्रकार के होम ट्यूशन का उप्योग शिक्षक माया ट्यूटर्स डॉट कॉम पर बहुत कम मासिक दर पर कक्षाए लेने के लिए कर सकते हैं, यदि आप केवल एक बार वीडियो रिकॉर्ड करते हैं और इन कक्षाओं को सूची बद करते हैं, तो आप अगले वर्ष फिर से इन कक्षाओं का उप्योग कर सकते हैं, रोबोटिक्स के लिए कक्षाएं सूची बद होने के बाद बाद में कक् साथ ही अब आप जूम एप और गूगल मीट के जरिये लाइव क्लासेज ले सकते हैं, यह सब माया वैब पोर्टल के जरिये बड़ी आसानी से किया जा सकता है. आपके छात्रों के अलावा अन्यदूर के छात्र इस पोर्टल के माध्यम से आपको धून सकते हैं. उन्हें केवल एक व्यवसाए नहीं है, अपने कोशल को साबित करें. बहतर आए प्राप्त करें. अधिक जानने के लिए यह वीडियो दें. mytutor.com. दुनिया भर के शिक्षक और संस्थान ट्यूशन लेने के लिए इस वेब पोर्टल का उप्योग कर सकते हैं. दुनिया एक ओनलाइन क्लास की तरफ बढ़ रही है. फिर आपके छात्र एक ओनलाइन कक्षा में चले जाएंगे. ओनलाइन ट्यूशन क्लास लेने के ल प्रोबोटिक्स क्लास क्या है? आद में ट्यूशन लेने की जरूरत नहीं है. अधिक जानकारी के लिए ये कैसे काम करता है? देखें. माया वेब पोर्टल पर मैं किन विशयों की ट्यूशन ले सकता हूँ? स्कूल पाठ्यक्रम, कॉलेज पाठ्यक्रम, पश्चिमी संगीत, करनाटक संगीत, संगीत वाध्ययंत्र, नृत्य, खाना बनाना, सिलाई चित्रकारी, पी एस सी, बैंक प्रवेश कोचिंग, भाशा अध्ययन, आप लेखानकन, मनो विज्ञान, दर्शन. ये सब विशय ज शिक्षक छात्रों से फीज कैसे लेते हैं? फीज सीधे छात्रों से ली जानी चाहिए. इसके लिए शिक्षक के प्रोफाइल पर शुल्क भुगतान करने वाला बैंक खाता और पैमेंट वॉलेट क्यू आर कोड प्रदर्शित करने के विकल्प हैं. क्या मुझे माया शुल्क में से कोई कमीशन देना होगा? नहीं, इस वेब पोर्टल का उप्योग करने के लिए शिक्षकों से केवल किराया लिया जाता है. शिक्षकों से कोई अन्य शुल्क नहीं लिया जाता है. माया पोर्टल के माध्यम से ओनलाइन ट्यूशन सुविधा की दर क्या है? म हाँ बिल्कुल आपको साथ दिन का डेमो मिलेगा शिक्षकों के लिए डेमो प्राप्त करने के लिए क्या करें यदि आप एक शिक्षक के रूप में पंजी करन करते हैं तो डेमो उपलब्ध होगा डेमो कितने दिनों में उपलब्ध होगा यदि आप एक शिक्षक के रूप शिक्षक के रूप में पंजी करण करें यदि आप एक छात्र के रूप में पंजी करण करते हैं तो आप इस पोटल पर पढ़ाने में सक्षम नहीं होंगे शिक्षक का पंजी करण कैसे करें? डेमो कैसे प्रापत करें? अगर आप शिक्षक हैं तो यहाँ शिक्षक के रूप में पंजी करण करें. पहले इस फॉर्म को भरें, नियम और शर्ते स्वीकार करें. रजिस्टर पर क्लेक करें. अपने मेल पर जाने के बाद, माया ट्यूटर सक्रियन मेल खोलें. सक्रियन लिंक पर क्लेक करें. मेंबर लॉगिन का चायन करने के बाद, अपना मेल आईडी और पास्वर्ट दर्ज करें और फिर लॉगिन करें. यहाँ, गूगल के साथ लॉगिन चुनें. देमो अब तैयार है. अपनी प्रोफाइल सम्पादित करें. यह विडियो देखें. अपना पार्थ्यक्रम और म मोड्यूल बनाएं. डेमो के बाद माया वेब पोर्टल का उप्योग करने के लिए शिक्षकों के लिए क्या दर है? खृप्या यह कीमत देखें. इस पोर्टल पर कितने पार्थ्यक्रम सूची बद किये जा सकते हैं? पार्थ्यक्रम असीमित के रूप में सूची बद किया जा सकता है. इस पोर्टल में कितने चात्रों को जोड़ा जा सकता है? आप असीमित चात्रों को जोड़ सकते हैं. क्या इस पोर्टल में लाइव क्लास लेने की कोई सुविधा है? आप यूट्यूब लाइव विडियो लिंक को सूची बद करके लाइव क्लास ले सकते हैं. अभी रजिस्ट करें और अधेग जानकारी के लिए देमो आजमाएं पाठ्यक्रमों को सूची बद करने में मेरी सहायता कौन कर सकता है एक बार शिक्षक मंजी कृत हो जाने के बाद पाठ्यक्रम की सूची कैसे बनाएं PDF कैसे सूची बद करें और Live Class कैसे लें इस पर हर जगह वीडियो होंगे आएए इन वीडियो को देखें और पाठ्यक्रम की सूची बनाएं मैं एक छात्र हूँ क्या मुझे माया पोर्टल पर शुल्क देना होगा नहीं यह छात्रों के लिए सौ प्रतिशत मुफ्त है छात्र शिक्षक और पाठ्यक्रम पा सकते हैं लेकिन ट्यूशन फीज सीधे शिक्षकों को देनी होगी मैं एक शिक्षक और एक छात्र के रूप में पाठ्यक्रम कैसे ढूंड सकता हूँ पाठ्यक्रम का नाम शिक्षन विशय संस्थान का नाम और स्थान के लिए यहां खोजें यहां अपना मोबाइल नंबर या मेल आईडी दर्ज करें स्थान दर्ज करें और खोजें, अब आप चयनित क्षेत्र में शिक्षक पा सकते हैं, यदि आपको इस क्षेत्र में शिक्षक नहीं मिलते, तो अन्य स्थानों के नामों से खोजें, वर्तमान शिक्षकों का वेब पोर्टल खोलें, अब आप इस शिक्षक का संपर्ख पता, Whatsapp नम्बर और पार्ठ्यक्रम की जानकारी देख सकते हैं यहां आप सीधे शिख्षकों के Whatsapp पर चेट कर सकते हैं यहां मेल द्वारा ट्यूशन की जानकारी मांग सकते हैं लेकिन अगर आप शिख्षक की जानकारी नहीं देख पा रही हैं तो आपको पंजी करन या लॉग इन करने की आवश्चकता है। एक रजिस्टर क्या है? लॉग इन क्या है? यदि आप इस वेब पोर्टल पर पहली बार जा रहे हैं, तो आपको पंजी करन करना होगा। यदि आप एक छात्र हैं, तो आपको यहां एक छात्र के रूप में पंजी करन करना होगा। मत भूलो, यदि आप एक छात्र हैं, तो केवल पहली बार एक छात्र के रूप में पंजी करन करें। यदि आप एक शिक्षक के रूप में पंजी करन करते हैं, तो आप इस पर जाने के बाद, माया ट्यूटर एक्टिवेशन मेल खोले, एक्टिवेट लिंक पर ख्लेक करें, रजिस्टर अब पूरा हो गया है, अब आप अपनी मेल आईडी और पास्वर्ट डाल कर लॉग इन कर सकते हैं, चयन करें, मेंबर पहुझ, अपनी मेल आईडी और पास्व को खोजें, जिनकी आपको आवश्यक्ता है, इसके लिए यहां खोजें, कर दिन खर मेंबर पास्यक्ता है, टो खोजें, हँैउते हैं, पास्वर्णार क diff कर दो LED झाल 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 झाल